श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि महाशिवरात्रि का पर्व कितना बड़ा पर्व होता है और महाशिवरात्रि के दिन किया गया कोई भी कार्य का हमें फल बहुत ही जल्दी मिलता है, क्योंकि शिव जी का सबसे और अति प्रिय दिन होता है महाशिवरात्रि। हर महीने शिवरात्रि आती है, पर साल में एक महाशिवरात्रि आती है, तो अलग ही समझ आता है कि उसका महत्व भी बहुत ही बड़ा होता है। और इस दिन भगवान भोलेनाथ की छोटी से छोटी भक्ति का भी फल हमें बहुत से बड़े से बड़ा मिलता है। तो इसलिए महाशिवरात्रि के दिन बिल्कुल मत भूलिएगा, बिल्कुल मत छोड़िएगा इस दिन को। तो इस दिन आप एक छोटा सा उपाय कर सकते हैं, जिस उपाय को करने से निश्चित ही आपकी जो भी मनोकामना होगी, बड़ी से बड़ी, छोटी से छोटी, चाहे कितनी ही बड़ी मनोकामना हो, अगर आपने पूरी श्रद्धा और विश्वास से इस उपाय को किया तो निश्चित ही आपकी वह मनोकामना पूरी हो जाएगी। करना क्या है आपको, ध्यान से सुनिए दोस्तों। काली मिर्ची, एक काली मिर्ची होती है और एक काली तिल होती है। ये दोनों सामग्री आपको लेनी है इस उपाय के लिए। करना क्या है, काली तिल लेना है। काली तिल गोल गोल होती है, ठीक है, और छोटी होती है आकार में। आप इसे जाकर बाज़ार से भी ला सकते हैं, ठीक है। एक बस एक काली मिर्ची लेनी है और काली तिल आती है जिससे तिल के लड्डू बनते हैं ना, वही वाली तिल लेनी है, बट काली वाली, सफ़ेद वाली नहीं लेनी है, काली तिल लेनी है जिसके काले जो है वो दाने टाइप होंगे। तो आपको काली तिल लेनी है, उसके सात दाने निकाल लेने हैं, ठीक है। कितने? सात दाने। एक काली मिर्ची और सात दाने आपको काली तिल के निकाल लेना है। निकालने के बाद आपको महाशिवरात्रि मतलब मुख्य शिवरात्रि के दिन शिव जी के मंदिर में जाना है। किस समय जाना है? किसी भी समय जाना है, कोई दिक्कत नहीं है। सुबह के समय चले जाओ, प्रदोष के समय चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, किसी भी समय चले जाओ, ठीक है। महाशिवरात्रि के दिन किसी भी समय आप भगवान भोलेनाथ की सेवा कर सकते हैं, उनकी भक्ति कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। जैसे कि आप सुबह जा रहे हैं, प्रदोष काल में जा रहे हैं, तो आप जी के मंदिर में जाना है और शिवलिंग के ऊपर क्या करना है, यह एक काली मिर्ची और जो है सात जो तिल के दाने हैं, मतलब सात काली तिल के दाने हैं, उन्हें अपनी हथेली में रखना है, सीधे हाथ की हथेली में रखना है और भगवान शिव की शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है और अपनी मनोकामना बोल देना है, ठीक है। बस इतना सा काम करना है। एक काली मिर्ची, सात काली तिल के दाने अपने हथेली पर रखना है। हथेली पर रखने के बाद शिवलिंग के ऊपर समर्पित कर देना है। समर्पित करने के बाद अपनी मनोकामना वहाँ पर बोल देना है और भगवान के जो है थोड़ी भक्ति वहाँ पर पैर वगैरह जो है पढ़ लेना है। सिर्फ इतना सा काम करना है। महाशिवरात्रि का ये उपाय दोस्तों छोटा नहीं है, बहुत असरदार यह उपाय है और आप विश्वास नहीं मानेंगे, अगली जो भी महीने की शिवरात्रि आती है उस शिवरात्रि तक आपकी वह मनोकामना, अगर आपने पूरे विश्वास से इस उपाय किया होगा तो आपकी वह मनोकामना पूरी हो जाएगी। अचूक उपाय है, करके अवश्य देखिएगा। कोई भी समस्या आए comment करें। ओम शिवाय, jaybholebaba, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।